आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है कोई भी android phone और यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन में कोई एप्लीकेशन Installed करते हैं तो आपके home screen पर यानी कि यहाँ पर आपके वॉलपेपर पे शो नहीं होता है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप उसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स के नाम से, यानी कि ऐप मैनेजर। तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के ऐप मैनेजर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऊपर की तरफ मिलेगा एक सर्च का ऑप्शन, तो राइट साइड में आप इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है एच ओ एम ई। तो होम टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर शो हो जाएगा जो भी आपके फ़ोन का डिफ़ॉल्ट लाउचर होता है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं हमारे फ़ोन में है वन you I home, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। तो इसी तरह से आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, इस पर क्लिक करिए। लेफ़्ट साइड में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है क्लियर डेटा, तो यहाँ पर आप इसका क्लियर डेटा कर दीजिए। उसके बाद ओके करिए और उसके बाद आपको बैक आना है और आप चेक कर लीजिए। इसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है तो आपको सेम ऐप मैनेजर में जाकर यानी कि ऐप्स में जाकर यहाँ पर जो एप्लीकेशन आपको शो नहीं होता है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जैसे कि हम यहाँ पर क्रोम पर क्लिक करते हैं और आपको अगर एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर इनेबल का, तो आपको इनेबल पर क्लिक करके उसे इनेबल करना है। कभी-कभी यहाँ पर वो एप्लीकेशन सेटिंग से डिसेबल हो जाता है, तो यहाँ पर आप चेक कर लीजिए, अगर वो एप्लीकेशन डिसेबल है तो आपको उसे इनेबल कर देना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।